आप लोग की रिक्वेस्ट आ रही थी कि विदाउट पीसी और विदाउट Recovery के अपने डिवाइस को कैसा रूट करना। फाइनली tutorial लेके आ गया। एकदम इजी प्रोसेस है, एकदम डिटेल में मैं आपको समझाया और इस वीडियो में मैं आपको दो इजी मेथड बताने वाला हूँ रूट करने के। पहला जो कि ट्रेडिशनल मेथड है which is Magisk. अपन देखेंगे कि कैसे आप Magisk से अपने डिवाइस को रूट कर सकते हैं। और दूसरा यहाँ पे लेटेस्ट मेथड है which is APatch. APatch को भी कैसा इंस्टॉल करना वो भी देखेंगे अपन। टेंशन न लियो, दो भी मेथड यहाँ पे विदाउट पीसी के है। वैसे अपन टेन के बहुत ज्यादा करीब है, सिर्फ पचास सब्सक्राइबर होने का है मेरे को। जितने भी लोग अपनी इस कम्युनिटी का हिस्सा है उन सबको मैं दिल से thanks करता हूँ। आपका सपोर्ट मेरे लिए बहुत कुछ है। लिटरली मैं आपको बता रहा हूँ, जो सपोर्ट मेरे को मिला उससे मैं बहुत खुश हूँ। I am really grateful. ऐसे ही सपोर्ट करते रहो और मैं ऐसे ही tutorials आपके लिए लेके आते रहता हूँ। यहाँ मैं अपने दोनों भी डिवाइसेस को इंट्रोड्यूस करा देना चाहता हूँ। ये मेरा Redmi Note 10 Pro, इसको अपन रूट करेंगे और ये अपना Redmi Note 9 Pro Max, इसको अपन एज ए पीसी यूज करेंगे इस वाले डिवाइस को रूट करने के लिए। तो दोनों भी डिवाइसेस को आप अच्छे से देख लो। जिस डिवाइस को आप रूट कर रहे हैं यहाँ पे उस डिवाइस पे आ जाओ, यहाँ पे इसके सेटिंग्स पे आ जाओ, अबाउट फोन पे टैप करो, यहाँ पे MIUI वर्जन पे तीन चार बार टैप कर दो। बैक आने के बाद नीचे स्क्रॉल करो, यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स पे आ जाओ, डेवलपर ऑप्शन पे आ जाओ। तो यहाँ पे मी अनलॉक स्टेटस पे आ जाता हूँ मैं। तो अभी आप देख सकते हैं मेरे इस डिवाइस का बूट लोडर अनलॉक्ड है। जिस भी डिवाइस को आप रूट कर रहे हैं मेक श्योर करना कि सबसे पहले बूट लोडर अनलॉक रहना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। विदाउट अनलॉकिंग बूट लोडर आप अपने डिवाइस को रूट नहीं कर सकते, ये रूल है। तो सबसे पहले बूट लोडर को अनलॉक कर लेना, उसके बाद यहाँ पे इस प्रोसेस को करना। और यहाँ पे मैं बैक आ जाता हूँ। यहाँ पे मैं सबसे पहले रूट चेकर एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। वेरीफाई रूट पे टैप करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं अपना डिवाइस रूटेड नहीं है। तो इस वाले डिवाइस को अपन थोड़ी देर के लिए साइड में रखेंगे। अपन चलेंगे उस वाले डिवाइस पे जिसको अपन एज ए पीसी यूज कर रहे हैं। इस पे आ जाता हूँ मैं। यहाँ पे आपको कुछ फाइल्स को डाउनलोड करना है और इसको सेटअप करना है अच्छे से। सबसे पहले यहाँ पे आप प्ले स्टोर में आ जाओ, यहाँ पे आपको बग जिगर एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। जल्दी से मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे इस वाले एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है इसमें। तो यहाँ पे अपनी एप्लीकेशन सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गई। इसको अपन साइड में रखेंगे, अपन चलेंगे अपने उस वाले डिवाइस पे जिसको अपन रूट कर रहे हैं। यहाँ मैं फाइल मैनेजर को ओपन कर लेता हूँ। कुछ फाइल्स यहाँ पे मैं डाउनलोड करा अपने इस वाले डिवाइस में, जल्दी से इधर मैं लोकेट कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे इतने सारे फाइल्स है। सबसे पहले यहाँ पे अपन Magisk को इंस्टॉल करेंगे, उसके बाद यहाँ पे अपन APatch का इंस्टॉलेशन देखेंगे। तो यहाँ पे Magisk का ये एपीके फाइल है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाता। इसको मैं जल्दी से इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे Magisk अपना सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया। और आप यहाँ पे देख सकते हैं boot dot I M G file है ये। ये फाइल का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में नहीं दे रहा हूँ, कहीं को बोले तो ये फाइल हर डिवाइस की अलग अलग रहती। अब ये जो boot dot I M G file है ये सिर्फ मेरे इस वाले डिवाइस में वर्क करती है, Redmi Note 10 Pro में। दूसरे डिवाइस में इसको आप यूज नहीं कर सकते। इस boot dot I M G file को डाउनलोड करने का एक तरीका रहता, लाइक आपके डिवाइस के स्टॉक रोम या फिर कस्टम रोम के करंट वर्जन को देख के और डिवाइस को देख के आपको इसको डाउनलोड करना पड़ता। अब जैसा कि मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ, यहाँ पे मैं सेटिंग्स पे आ जाता हूँ, अबाउट फोन पे टैप करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं इसमें जो MIUI का twelve point zero point one Indian version इसमें इंस्टॉल है। तो अपने को इसी वाले रोम को डाउनलोड करना पड़ता। अब वो कैसा और कहाँ से आपको मिलता मैं आपको बता। यहाँ पे मैं ब्राउजर में आ गया। यहाँ पे आने के बाद आपको Xiaomi firmware updater इतना टाइप कर देना है। टाइप करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे फर्स्ट पे आपको Xiaomi की ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाती है। इस वाले वेबसाइट पे आ जाओ, स्क्रॉल टू डाउनलोड्स वाले ऑप्शन पे टैप करो। यहाँ पे आपको आपके डिवाइस का नाम डाल देना है। आपके पास जो भी डिवाइस है वो डिवाइस का नाम डाल दो। मेरे पास इधर Redmi Note 10 Pro है, मैं डाल देता हूँ उधर। देख सकते हैं यहाँ पे डिवाइस का नाम आ गया Redmi Note 10 Pro Pro Max V10।
इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, डाउनलोड वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। यहाँ पे आपको मी you I archive पे टैप कर देना है। तो जितने भी अपडेट्स है यहाँ पे वो सारे अपडेट्स यहाँ पे शो करते हैं। मेरे डिवाइस का वर्जन 12.0.1 इंडियन वर्जन है, तो यहाँ पे मैं लास्ट वाले ऑप्शन पे चलता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे 12.0.1 वर्जन मेरे को मिल जा रहा और ये इंडियन वर्जन है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे अपन डाउनलोड वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। यहाँ पे आपको Recovery रोम को डाउनलोड कर लेना है। आप फास्ट बूट रोम भी डाउनलोड कर सकते हैं, आपके ऊपर है, लेकिन Recovery रोम से काम चल जाता। यहाँ पे आपको पांच डाउनलोड लिंक्स मिल जाते हैं, कौन से भी लिंक पे टैप करके आप डाउनलोड कर ले सकते हैं इजीली। देख सकते हैं यहाँ पे डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाती। यहाँ पे मैं चलता हूँ अपनी मोबाइल की स्क्रीन पे। यहाँ पे डाउनलोड वाले फोल्डर में देख सकते हैं यहाँ पे मैं रोम को डाउनलोड करके रख लिया, वही रोम है ये। अब इसका वर्जन देख सकते हैं 12.0.1 है और ये इंडियन वर्जन है। इसको यहाँ से मैं एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। इसको एक्सट्रैक्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगता। एक्सट्रैक्ट होने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं बूट की इमेज फाइल आपको मिल जा रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं boot dot I M G file around one twenty eight M B की फाइल रहती है। तो ये जो बूट इमेज फाइल है इसी की मदद से आप अपने डिवाइस को रूट कर सकते हैं। तो इसको मैं यहाँ से कट कर लेता हूँ और मैं इसको अपने डिवाइस के कौन से भी एम्प्टी फोल्डर में इसको पेस्ट कर देता हूँ। तो ऐसा आप कौन से भी डिवाइस की करंट वर्जन की बूट इमेज फाइल को निकाल सकते हैं। वर्जन यहाँ पे सेम रहना इंपॉर्टेंट है। अगर आप गलती से कोई दूसरे वर्जन की बूट इमेज फाइल निकाल लेंगे तो यहाँ पे आपको बूट लूप्स फेस करने को मिल सकते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास अपने डिवाइस की करंट फास्ट बूट रोम की boot dot I M G file है। अगर ये फाइल है तो आप आपके डिवाइस को रूट इजीली कर ले सकते हैं। विद इन मिनट्स में आपका डिवाइस यहाँ पे रूट हो जाता। अब वो कैसा मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे मैं चलता हूँ Magisk पे। यहाँ पे आने के बाद अपन इंस्टॉल पे टैप करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको मेथड मिल जा रहा है select and patch a file का यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है। इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करो एंड यहाँ पे आपको फाइल को सेलेक्ट कर लेना है। जहाँ पे भी आप फाइल रखे उस वाली लोकेशन पे आप आ जाओ। रूट करके यहाँ पे मैं फोल्डर क्रिएट करा, देख सकते हैं यहाँ पे boot dot I M G file है, इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे अपन लेट्स गो पे टैप कर देंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो फ्लैशिंग प्रोसेस है ये स्टार्ट करता। यहाँ पे ये Magisk की खुद की boot dot I M G file आपको बना के देता। तो देख सकते हैं यहाँ पे अपने को लिखे हुआ मिल रहा output file is return to, यहाँ पे आपको पाथ मिल जा रहा। इंटरनल स्टोरेज के डाउनलोड फोल्डर में ये फाइल को बनाया Magisk underscore patched underscore two eight triple zero. तो ये फाइल अपने डाउनलोड फोल्डर में आ गई। यहाँ पे मैं आपको डाउनलोड फोल्डर में जाके बता दूँ। देख सकते हैं यहाँ पे Magisk underscore patch underscore two eight double zero underscore nine five P N L dot M G. तो ये Magisk की खुद की बूट इमेज फाइल है। अगर आप इसको फ्लैश कर देंगे तो आपका Magisk यहाँ पे वर्किंग रहता, आपका डिवाइस यहाँ पे रूट हो जाता। अब इसको फ्लैश करने के लिए यहाँ पे अपन अपना दूसरा डिवाइस को यूज करेंगे, इसकी मदद से अपन इसको फ्लैश करेंगे। अपन यहाँ पे पीसी को यूज नहीं करेंगे। तो आपको करना क्या है बोले तो आपको इस वाली फाइल को अपने इस वाले डिवाइस में कॉपी करना है या फिर कट कर सकते हैं आप। तो जल्दी से यहाँ पे मैं इसको कॉपी एंड कट कर लेता हूँ इस वाले डिवाइस में। यहाँ पे मैं इस वाली फाइल को अपने इस वाले डिवाइस में कॉपी कर लिया। मैं आपको चल के बताता हूँ। यहाँ पे मैं चलता हूँ फाइल मैनेजर पे। यहाँ पे मैं डाउनलोड्स वाले फोल्डर में चलता हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे सेम फाइल है। अब यहाँ पे आपको दोनों भी डिवाइसेस में एक सेटिंग को करना है विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. यहाँ पे मैं चलता हूँ अपने इस वाले डिवाइस के सेटिंग्स पे। यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है, एडिशनल सेटिंग्स पे आ जाओ, थोड़ा सा नीचे आने के बाद डेवलपर ऑप्शन पे आ जाओ। यहाँ पे आपको यूएसबी डिबगिंग को ऑन कर लेना है, बाय डिफॉल्ट ऑफ रहता है, इसको याद से ऑन कर लेना। सेम चीज आपको इस वाले डिवाइस में भी करना है। जल्दी जल्दी मैं इसमें भी यूएसबी डिबगिंग को इनेबल कर लेता हूँ।
देख सकते हैं यहाँ पे अपने दोनों भी डिवाइसेस में डीएसबी डिबगिंग ऑन है। अब यहाँ पे आपको बगजिगर एप्लीकेशन को ओपन करना है। अपने पीसी डिवाइस में ये डिवाइस अपना पीसी डिवाइस है और इसको अपन रूट कर रहे हैं। यहाँ पे मैं बगजिगर एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे सारे परमिशन को अपन अलाउ करेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे नो डिवाइस कनेक्टेड बोल के लिखा हुआ आ रहा। तो अपने को इस वाले डिवाइस को अपने इस वाले डिवाइस से कनेक्ट करना पड़ता। कनेक्शन से पहले यहाँ पे आप अपने उस वाले डिवाइस पे आओ जिसको आप रूट कर रहे हैं। इसको आपको फास्ट बूट मोड पे लेके जाना है। आपको वो कैसे लेके जाना है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप इसको पावर ऑफ कर लो। पावर ऑफ होने के बाद यहाँ पे आपको वॉल्यूम डाउन बटन और पावर बटन को एक साथ प्रेस करके रखना है। थोड़ी देर आप प्रेस करके रखो, जैसा आपका डिवाइस यहाँ पे स्विच ऑन होता तो यहाँ पे आप पावर बटन को रिलीज कर दो। तो जैसे कि आप देख सकते हैं अपन अपने डिवाइस के फास्ट बूट मोड पे आ गए। अब इतना होने के बाद आपको कनेक्शन करना है। कनेक्शन आप दो तरीके से कर सकते हैं। आप ऐसा यूएसबी ओटीजी खरीद सकते हैं, आपके करीबी मोबाइल स्टोर पे मिल जाता, फिफ्टी रुपीज का मिला मेरे को ये। इसको आप अपने पीसी डिवाइस में लगा के USB to type C cable लगा के अपने डिवाइस को कनेक्ट कर सकते हैं। या फिर अगर आपके पास type C to type C cable है तो उसको आप इजीली यूज करके यहाँ पे कनेक्शन कर सकते हैं। अगर आप यूएसबी ओटीजी की यूज कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको मेक श्योर करना है कि ये जो यूएसबी ओटीजी है आपको अपने पीसी डिवाइस में लगाना है और जो टाइप सी केबल है वो आपको इस वाले डिवाइस में लगाना है। मैं यहाँ पे type C to type C cable use कर रहा हूँ तो यहाँ पे मैं कौन से भी पोर्ट में लगा ले सकता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे मैं कनेक्शन कर लिया। यहाँ पे बगजिगर में आप देख सकते हैं अपने को पॉपअप मिल रहा, always open Bugjaeger when Android is connected. तो यहाँ पे ये वाले ऑप्शन को आप चेक कर देना और आप ओके पे टैप कर देना। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जूम करके भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे dev bus USB zero zero one zero zero two zero three, तो यहाँ पे पोर्ट नंबर ही लिखा हुआ आ गया। ये इंडिकेट कर रहा है कि अपना डिवाइस इस वाले डिवाइस से कनेक्टेड है। अब यहाँ पे अपन कमांड्स को रन कर सकते हैं। अब इतना सब कुछ हो जाने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है। यहाँ पे देख सकते हैं आपको बिजली का आइकॉन मिल जाता है। इस वाले बिजली के आइकॉन पे आ जाओ। यहाँ पे आपको ये कोड का ऑप्शन मिल जाता है नीचे, ये कोड वाले ऑप्शन पे आओ। यहाँ पे आपको सारे परमिशन को अलाउ कर देना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे आप कमांड्स को रन करके फाइल्स को फ्लैश कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको कमांड्स बता देता हूँ। इधर अपन अपने सबसे पहले वाले कमांड को एग्जीक्यूट करेंगे which is fast boot flash boot. यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ, सब कुछ यहाँ पे स्मॉल में रहना चाहिए। देख सकते हैं यहाँ पे मैं टाइप कर दिया फास्ट बूट फ्लैश बूट और बूट के आगे आपको एक स्पेस इंसर्ट करना है। देख सकते हैं मैं इधर कर दिया। और यहाँ पे आपको टॉप पे ये वाला ऑप्शन मिल जाता है फाइल अटैचमेंट का, इस वाले ऑप्शन पे आ जाओ। यहाँ पे बगजिगर को फाइल एक्सेस परमिशन ग्रांट कर दो। यहाँ पे आपको उसी फाइल को सिलेक्ट करना है जो अपन कॉपी करे थे अपने इस वाले डिवाइस से। यहाँ पे मैं आ जाता हूँ, डाउनलोड्स वाले फोल्डर में वो फाइल को मैं पेस्ट करा। देख सकते हैं यहाँ पे अपन इसको सेलेक्ट करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे जो फाइल है वो सेलेक्ट हो गई। अपन यहाँ पे कमांड को एग्जीक्यूट करेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे सेंडिंग बूट बोल के लिखा हुआ रहा, अपना कमांड यहाँ पे रन हो रहा। थोड़ा सा आपको उधर वेट करना है। देख सकते हैं यहाँ पे राइटिंग बूट ओके फिनिश लिखा हुआ गया। इसका मतलब यहाँ पे जो बूट फाइल है अपने इस वाले डिवाइस में फ्लैश हो गई। तो यहाँ पे आपको और एक कमांड को डालना है which is fast boot reboot upon type कर देंगे, एग्जीक्यूट करेंगे अपन। तो यहाँ पे देख सकते हैं अपना जो दूसरा डिवाइस है ऑटोमेटिक रिबूट होता। अब यहाँ पे आप कनेक्शन को डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। अपने इस वाले डिवाइस को मैं साइड में रख देता हूँ और आपका डिवाइस अब बूट लेता। अगर बूट लूप मिल रहा तो टेंशन नहीं लेने का। अगर आपको बूट लूप मिल रहा तो जैसे अपन Magisk की बूट इमेज फ़ाइल को जैसा फ्लैश करे अपन सेम वैसे ही प्रोसेस से आपको boot dot I M G file जो कि अपन फास्ट बूट रोम से एक्सट्रैक्ट कर रहे थे, उसको फ्लैश कर देना है। इस वाली फ़ाइल को फ्लैश कर देने के बाद आपका डिवाइस का बूट लूप हंड्रेड परसेंट फिक्स हो जाता। तो देख सकते हैं यहाँ पे अपना डिवाइस सक्सेसफुली बूट हो गया। यहाँ पे मैं चलता हूँ Magisk पे। थोड़ा सा टाइम लेता है ना इसको लोड होने में, थोड़ा सा टाइम लगता। तो यहाँ पे अपना जो Magisk है वो अब टोटली वर्किंग है। यहाँ पे मॉड्यूल का सेक्शन आप देख सकते हैं, यहाँ पे इनेबल होगा। यहाँ पे आप मॉड्यूल्स को इंस्टॉल कर सकते हैं। वैसे मैं एक बार चलता हूँ यहाँ पे रूट चेकर एप्लीकेशन पे। यहाँ पे अपन वेरीफाई रूट पे टैप करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे आपको सुपर यूजर रिक्वेस्ट के यहाँ पे आपको पॉपअप मिल जा रहा है। अगर आप इसको ग्रांट कर देंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं congratulation root access is properly installed on this device. तो अपना जो Redmi Note 10 Pro है वो सक्सेसफुली रूट हो गया। विदाउट PC के अपन इसको रूट कर लिए। एक तो ये प्रोसेस है रूट करने का, सेम प्रोसेस आप APatch से भी कर सकते हैं। मैं वापस से इसको अनरूट करता हूँ और मैं आपको बताता हूँ कि आप APatch से इसको कैसा रूट कर सकते हैं। अभी मैं अपने Redmi Note 10 Pro को अनरूट कर दिया। यहाँ पे मैं चलता हूँ रूट चेकर एप्लीकेशन पे। यहाँ पे वेरीफाई रूट पे एक बार मैं टैप करता हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे कुछ भी मेरे को सुपर यूजर परमिशन का पॉपअप नहीं मिल रहा और अपना डिवाइस यहाँ पे रूटेड भी नहीं है। तो अब यहाँ पे अपन APatch को इंस्टॉल करेंगे। चलता हूँ मैं इधर फाइल मैनेजर पे, रूट वाले फोल्डर में अपन चलेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे APatch का एपीके फाइल है। ये एपीके फाइल आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। तो यहाँ पे अपन जल्दी से APatch को इंस्टॉल कर लेंगे। यहाँ पे अपना APatch सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया। इसको मैं ओपन करता हूँ जल्दी जल्दी। कुछ ऐसा इंटरफेस आपको मिलता है APatch को ओपन करने के बाद। यहाँ पे आपको देख सकते हैं नॉट इंस्टॉल्ड और ऑथेंटिकेटेड, तो यहाँ पे आपको क्लिक टू इंस्टॉल का ऑप्शन मिल जाता है। इस वाले ऑप्शन पे आ जाओ। सेम आपको जो अपन जो Magisk में करे थे सेम आपको वही प्रोसेस करना है इधर। यहाँ पे अपन इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और वापस से अपन यहाँ पे बूट की जो इमेज फाइल है उसको यहाँ पे अपन सेलेक्ट कर लेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पे अपन अलाउ पे टैप करेंगे। यहाँ पे आपको सुपर की सेट करने को बोलता, तो यहाँ पे आप सुपर की सेट कर लेना। इसी सुपर की की मदद से आप यहाँ पे रूट को अनलॉक या फिर अनलॉक कर सकते हैं। यहाँ पे मैं जल्दी जल्दी रख देता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैं सुपर की सेट कर लिया। यहाँ पे अपन स्टार्ट वाले ऑप्शन पे टैप कर देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्लैशिंग ये स्टार्ट करता। सेम Magisk की जैसे ये अपनी खुद की बूट इमेज फाइल आपको बना के देता। अगर आप उस बूट इमेज फाइल को फ्लैश कर देंगे तो आपका डिवाइस यहाँ पे रूट हो जाता। देख सकते हैं यहाँ पे फ्लैशिंग यहाँ पे सक्सेसफुल हो गई। यहाँ पे output file is return to storage emulated download APatch patched one zero seven six three zero point ten point seven. तो ये फाइल इसने क्रिएट की है डाउनलोड वाले फोल्डर में। एक बार मैं आपको चल के बता दूँ। यहाँ पे डाउनलोड्स वाले फोल्डर में चलेंगे। देख सकते हैं हमें जो फर्स्ट फाइल है वो APatch की फाइल है जो अभी भी APatch ने क्रिएट करी है, और जो दूसरी फाइल है Magisk की फाइल है। तो अपने को APatch वाली फाइल को अपने इस वाले डिवाइस में फ्लैश करना पड़ता। फ्लैश करने के लिए अपन सेम प्रोसेस इसी वाले डिवाइस का यहाँ पे यूज करेंगे फ्लैश करने के लिए। जल्दी से मैं ये वाली फाइल को अपने इस वाले डिवाइस में कॉपी कर लेता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं फाइल को कॉपी कर लिया अपने इस वाले डिवाइस में। तो अब यहाँ पे अपन बगजिगर एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। जो डिवाइस को आप रूट कर रहे हैं इस वाले डिवाइस को अपने को फास्ट बूट मोड पे लेके जाना पड़ता है। जल्दी जल्दी मैं इसको लेके जाता हूँ। तो अपना डिवाइस अब फास्ट बूट मोड पे आ गया। यहाँ पे अपन कनेक्शन करेंगे जल्दी जल्दी। देख सकते हैं यहाँ पे अपने को पॉपअप मिल रहा है बगजिगर एप्लीकेशन में। इसको यहाँ पे अपन अलाउ कर देंगे। तो अब अपना ये वाला डिवाइस अपने इस वाले डिवाइस से कनेक्ट हो गया। यहाँ पे देख सकते हैं डिवाइस कनेक्टेड बोल के लिखा हुआ आ गया। सेम आपको वही प्रोसेस करना है। यहाँ पे अपन बिजली वाले आइकॉन पे चलेंगे। यहाँ पे अपन ये वाले कोड वाले ऑप्शन पे चलेंगे। यहाँ पे अपन सेम कमांड को एग्जीक्यूट करेंगे, fast boot flash बूट स्पेस देके अपन यहाँ पे फाइल को सेलेक्ट करेंगे जो अभी अभी अपन कॉपी करें। तो देख सकते हैं यहाँ पे फाइल अपनी सेलेक्टेड है। अपन यहाँ पे कमांड को एग्जीक्यूट करेंगे तो यहाँ पे ये वाली फाइल अपने इस वाले डिवाइस में फ्लैश करता, थोड़ा सा आपको उधर वेट करना है। देख सकते हैं यहाँ पे फ्लैशिंग प्रोसेस कंप्लीट हो गया। यहाँ पे अपन फास्ट बूट रिबूट वाली कमांड को एग्जीक्यूट कर देंगे अब। तो अपना ये वाला डिवाइस ऑटोमेटिक बूट हो रहा। यहाँ पे मैं कनेक्शन को हटा देता हूँ और ये वाले डिवाइस का काम खत्म हो गया, इसको अपन साइड में रख देंगे। इसको मैं बूट होने देता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे अपना डिवाइस बूट हो गया। यहाँ पे मैं चलता हूँ APatch पे। सेम यहाँ पे अपने को इंटरफेस मिल रहा है, नॉट इंस्टॉल्ड और ऑथेंटिकेटेड। तो यहाँ पे अपने को सुपर की पे टैप करना है अब, और जो अपन सुपर की सेट कर रहे थे सेम सुपर की यहाँ पे आपको डाल देना है। जल्दी इधर मैं डाल देता हूँ। ओके पे अपन टैप कर देंगे। देख सकते हैं यहाँ पे वर्किंग लिखा हुआ आ गया। यहाँ पे आपको इंस्टॉल का ऑप्शन मिल जाता है, इंस्टॉल वाले ऑप्शन पे टैप कर दो तो अपना जो APatch है वो अब वर्किंग है। यहाँ पे आप मॉड्यूल्स को भी इंस्टॉल कर सकते हैं, देख सकते हैं आप, और आप सुपर यूजर परमिशन को ग्रांट कर सकते हैं। जो भी ऐप के लिए आप परमिशन ग्रांट करेंगे उस वाले ऐप को रूट परमिशन मिल जाती। अब जैसा कि यहाँ पे मैं रूट चेकर को यहाँ पे परमिशन को अलाउ कर देता हूँ और अब चलेंगे अपन यहाँ पे रूट चेकर एप्लीकेशन पे, वेरीफाई रूट पे टैप करेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे अपना डिवाइस यहाँ पे रूट हो गया। वैसे ही अगर मैं चलूँ यहाँ पे APatch पे, ये वाले ऑप्शन को मैं डिसेबल करूँ, अगर रूट चेकर एप्लीकेशन को रिस्टार्ट करेंगे, देख सकते हैं यहाँ पे अपना डिवाइस अभी रूट डिटेक्ट नहीं कर रहा। कहीं को बोले तो अपन APatch में परमिशन को अलाउ नहीं करे, इस वास्ते यहाँ पे रूट डिटेक्ट नहीं कर रहा। तो सिक्योरिटी यहाँ पे कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट रहती। सिर्फ जो एप्लीकेशन को आप रूट देना चाह रहे उसको आप दे सकते, तो आपके पास पूरा कंट्रोल रहता। अगर मान लो कोई बैंकिंग एप्लीकेशन है उसको आप रूट प्रोवाइड नहीं करना चाह रहे तो सिंपली उसको डिसेबल ही रखो, उसको रूट परमिशन नहीं जाती। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी तो यार लाइक सब्सक्राइब बनता कर देना। ऐसे ही वीडियो आते रहते अपने इस चैनल पे। तो इतना ही रखते अपन वीडियो को, मिलता हूँ मैं आपसे कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and peace out.